बस्ती विश्व हिंदू महासंग के जुलाध्यक्ष अखिलेश सिंग ने कहा कि 22 जनवरी की दिन आज तक कि सबसे बड़ा दिन होगा अखिलेश सिंग ने कहा कि प्रभू श्रीराम चंदर जी 14 वर्षों के लिए वनवास गए थे उसके उपलक्ष में हिंदू समाज सदियों से दिपावली मनाता चला रहा है विश्व हिंदू महासंग के जुलाध्यक्ष अखिलेश सिंग ने कहा कि आज 500 साल बाद प्रभू श्रीराम अपने घर वापसी कर रहे हैं ये बहुत बड़ा त्योहार है श्रीराम जन्म भूमी प्राण प्रतिष्ठा के निमित पूजित अक्षत का वित्रण विश्व हिंदू महासंग द्वारा टीम के द्वारा किया गया हम लोग गाउगाउँ जाकर पूजित अक्षत का वित्रण किया गया विश्व हिंदू महासंग के जुलाध्यक्ष अखिलेश सिंग ने बस्ती जन्पत वासियों को अपीर की है कि अपने अपने घरों में 22 जन्वरी को दीपक जलाए अखिलेश सिंग ने ये भी कहा कि अपने अपने मंदिरों की साफ सफाई करें और भजन कीरतन करें पहले तो बाई जनुली का दिन आज तक के दियास का सबसे बड़ा दिन रहेगा एक बार प्रहुसी राम चंजी जी 14 वर्ष के लिए बनबाव गये थे उसके उपलच में हिंदू समाज सधियों से दिपावली मनाता हुआ चला रहा है आज 500 साल बार प्रहुसी राम अपने घ सबस्क्राइब अच्छान जा गरहा है करें अच्म धिट्रन का और लोगों से क्या रहे कि दिपावली से भी भाभ गख गउणी इतwarβा जिमानि को जो हम लोग घरसाल दिवाली बाले वालाते अपने गरज में बाला जो गरीड तक करें की कि लोग उर्सेभाश पांज पर अपने घर पे आपने जरूब जलाए और सब बस्ती जन्पत में डोर टो डोर आप लोग जुरू सुगरा रिकाला जा रहा हैं दोर टो डोर हम लोग जा रहे हैं और चुकी मानिय परदार बंत्री जी का मानिय गुरश पीठा दीषवर परपुष योग आधितनाज जी माहराद जी का जुदेश है कि इतनी बड़ी संख्या में अगर लोग आजुद्या पहुचेंगे तो वहां का प्रसाफिन स्कावाल कारिकिरम में अपना तफ्री हो जाएगी तो लोग गांव डोर टो जा रहे हैं और तबसे बताया जाए कि अपने मंदिरों की साफ सपाई करें मंदिरों पे पूजा करें भजन कितन करें और 22 जनुरी की दिन दीपावलिका का कारिकिरम करें और हम लोगों का एक बहुत बजन बली के और तबाम जाटी और हजारों लोग रोट सो भी साथ ठीक